नमस्कार मित्रों, kanad academy चैनल में आपका पुनः हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हम संस्कृत के जो पूर्व वर्ष के प्रश्न पत्र हैं उन पर चर्चा कर रहे हैं। व्याकरण का हमारा प्रसंग चल रहा है। दर्शन के प्रश्न पत्रों पर हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं और व्याकरण में भी जो संज्ञा प्रकरण था उस पर हमारी चर्चा हो चुकी है। आज का जो विषय है आपका वो है समास का। यदि समास में हम देखें तो लघु सिद्धांत कौमुदी के आधार पर ही हमें समास का अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि सिलेबस में आपका लघु सिद्धांत कौमुदी ही लिखा है। पहला पार्ट हो गया। और आप प्रश्नों को भी देखेंगे तो जब स्टार्टिंग का पार्ट हम देखें, 2009 वाला हमने देखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे समास के प्रश्नों की संख्या अपेक्षाकृत कम है, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आगे के वर्षों में समास के जो प्रश्न है उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा है। तीन तीन चार चार पाँच पाँच तक आपके क्वेश्चन आएंगे। तो इससे हमें लगता है कि समास का प्रकरण परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि हम पूर्व प्रश्नों का अच्छे से अवलोकन कर लेते हैं तो उससे हमारा अभ्यास अच्छा होगा और आगे आने वाले जो समास के प्रश्न हैं उनको हम ठीक कर पाएंगे। तो इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण पार्ट है, ध्यानपूर्वक अच्छे से इसको देखिएगा। तो पहला प्रश्न है आपका कि पंचानाम गंगानाम समाहारः इत्यत्र समासः अस्ति। यहाँ पे समास क्या है? तो यहाँ पे अव्ययी भाव समास होता है आपका, और यहाँ पे ऑप्शन में आपका नहीं दिया है तो हो सकता है कि गलत ऑप्शन दे दिए गए हो, तो निश्चित रूप से आपका ये अव्ययी भाव ही समास है। और ये समास होता है आपका नदीभिश्च सूत्र से। तो ये प्रश्न देते भी क्यों हैं? क्योंकि संख्या पूर्व में होने के कारण से बच्चे का जो मस्तिष्क है वो किस पे जाता है? संख्या पूर्व द्विगु पे, तो वो द्विगु करके आएगा। लेकिन ये ध्यान रखना है, यदि नदी संजक आपके शब्द हो साथ में, वो साथ में संख्यावाची भी शब्द हो, तो वहां पर आपको अव्ययी भाव समास करना है, क्योंकि नदी भीष्ट सूत्र संख्यावाची जो शब्द है उनके साथ में नदीवाचियों का अव्ययी भाव समास करता है। जैसे पंचानाम गंगानाम समारह पंचगंगम, द्वयोः यमुनयोः समाहारः द्वियुम्नम, ऐसे पंचनदम आदि बहुत सारे उदाहरण आपके बन सकते हैं। तो ये आपका ध्यान रखिएगा, नदी भीष्ट से अव्ययीभाव समास होगा और अव्ययीभाव ही यहाँ पर उदाहरण के रूप में, सॉरी ऑप्शन के रूप में होना चाहिए। वो यहाँ पे नहीं दिया है तो कोई बात नहीं, आप अव्ययीभाव याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका कि दंपति अस्मिन पदे समास विग्रह भवति, कि दंपति इस शब्द में समास विग्रह क्या होता है। इस प्रश्न से हमें पता लगता है कि दंपति एक समस्त पद है। हमें साधारणतः क्या है कि समस्त पद में कम से कम दो पद होने चाहिए, पूर्व पद उत्तर पद, और दिखने में यहाँ पर केवल एक ही पद दिखता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक पद दिखता है तो वहां पर विग्रह के अंदर भी एक ही पद होगा। यहाँ पे निश्चित रूप से दो ही पद हैं, उन दो पदों को मिलाकर एक शेष हुआ और एक शेष होने से दंपति बना।
कुछ लोग अलग भी करते हैं, उसमें कुछ आदेश कर देते हैं, तो दोनों ही पार्ट है। वैसे तो वार्तिक के आधार पे, गण पाठ के आधार पे अगर आप देखें तो वहां पर आदेश होता है। वो क्या क्या होता है थोड़ा सा आपको संकेत करूंगा। इसका जो समास विग्रह होता है आपका वो है जाया च पतिश्च। जाया बोलते पत्नी को और पति आप जानते ही हैं, तो पत्नी और पति इन दोनों को कहने के लिए हम क्या कहते हैं, दंपति कहते हैं। तो वहां पे जाया को दम और जम, ये कई तरह के आदेश किए गए हैं। दम करेंगे तो दंपति बन जाएगा, जम करेंगे तो जमपति बन जाएगा। तो वैसे तो ये आपका जो प्रश्न पूछा आपके सिलेबस से बाहर है, क्योंकि आपका जो समास लगा हुआ है वो लघु सिद्धांत कौमुदी के आधार पर लगा हुआ है। वो लघु सिद्धांत कौमुदी में दंपति का प्रकरण नहीं है। ये आता आपका सिद्धांत कौमुदी में, वो भी किस पे आता है, ईदु दे द्विवचनम प्रगृह्यम, वहां पर ही आता दंपति इव, प्रगृह्य संज्ञा के प्रकरण में आता है। तो वहां पे मणि इव उष्ट्रस्य लंबेते इत्यादि करके एक श्लोक है आपका वहां पे, तो दंपति इव जंपति इव ऐसे करके दो उदाहरण दिए हैं। उस उदाहरण के संदर्भ में था, लेकिन यहाँ पे इन्होंने समास के संदर्भ में इसको पूछ लिया आपका, तो कोई बात नहीं, पूछा है तो आप ध्यान रखिएगा, आगे भी अगर आए तो जाया च पतिश्च, इस आधार पे आप इसको कर सकते हो, तो क्या बनेगा, दंपति बनेगा। अगला प्रश्न है आपका, कर्मधारय समास विधायकम सूत्रम किम। कर्मधारय समास का विधान करने वाला सूत्र क्या है? कर्मधारय का प्रकरण चलता काफी लंबा, विशेषणम विशेषेण बहुलम से आगे आगे, तो सूत्र भी आपका क्या होगा, कर्मधारय समास करने वाला विशेषणम विशेषेण बहुलम, कि विशेषण जो होता है विशेषेण सह बहुलम समस्यते तत्पुरुषश्च समासो भवति, कि जो विशेषण होता है वो विशेष्य के साथ में बहुल करके समास को प्राप्त होता है और उस समास को हम क्या, तत्पुरुष। इससे पहले एक सूत्र आता है तत्पुरुषः समानाधिकरणः कर्मधारयः, समानाधिकरणः ऐसे ही कर लीजिएगा, समानाधिकरण कर्मधारय, कि समानाधिकरण जो तत्पुरुष वो जो है आपका तत्पुरुष, उसकी कर्मधारय संज्ञा होती है। ये भी पूछ सकते हैं आपके कि कौन सा तत्पुरुष है जो कर्मधारय संज्ञा कहलाता है आपका, समानाधिकरण तत्पुरुष। ये कर्मधारय जो समास है वो किसका भेद है, तत्पुरुष समास का ही अंतर्गत आपका आता है, अलग से नहीं है, क्योंकि मुख्यतः आपके पांच समास है जो लघु सिद्धांत कौमुदी के अंतर्गत देखने को मिलते हैं। एक केवल समास हो गया, एक अव्ययी भाव हो गया आपका, एक तत्पुरुष हो गया, एक बहुव्रीहि हो गया और एक आपका द्वंद्व हो गया। अगर पूछे कितने समास होते हैं तो पांच समास। उन्हीं तत्पुरुष समास के अंतर्गत ही कई सारे भेद प्रभेद है, द्वितीय तत्पुरुष, तृतीय तत्पुरुष, ऐसी समानाधिकरण तत्पुरुष भी आता है, जिसको हम क्या कहते हैं, कर्मधारय समास कहते हैं। तो उसी का विधान करने वाला सूत्र है आपका विशेषणम विशेषेण बहुलम। तो ये है जो समानाधिकरणों के बीच में समास का विधान करता है। जैसे कृष्ण सर्पः, कृष्ण सर्पः आदि आदि बहुत सारे उदाहरण भी पूरा नहीं ध्यान आ रहा मुझे। नीलम उत्पलम नीलोत्पलम, इस प्रकार के उदाहरण यहाँ पर आपके बन जाएंगे। और बाकी जैसे सहसुपा है, ये केवल समास करता है, अनेक अन्य पदार्थ बहुव्रीहि समास करता है, अर्धम नपुंसकम आपका एक देशी द्वंद्व समास करता है, द्वंद्व सॉरी तत्पुरुष समास, गलत बोल दिया, एक देशी तत्पुरुष समास करता है। ये अलग अलग पार्ट भी आपको ध्यान रखने चाहिए कौन क्या समास करता है। वीर पुरुषको ग्रामः इत्यत्र कः समासः, यहाँ पे क्या समास है? तो वीराः पुरुषाः यस्मिन् ग्रामे, वीर पुरुष है जिस गांव में, तो जिस गांव में, तो यहाँ पे ना तो वीर को कह रहे हैं ना पुरुष को कह रहे हैं, यहाँ पे इन समस्यमान वीर और पुरुष से अलग किसी गांव को कह रहे हैं, तो अन्य पदार्थ हो गया। और अन्य पदार्थ में कौन सा समास होता है? बहुव्रीहि। अनेकम अन्य पदार्थ, इस सूत्र से होता है अनेकम अन्यम, अनेकम अन्य पदार्थे, कि अनेकम सुबंतम अन्य पदार्थे वर्तमानम परस्परम समस्यन्ते और बहुव्रीहिश्च समासो भवति। अनेक जो पद हैं आपके वे अन्य पद के अर्थ में वर्तमान हो तो उनका समास हो जाता है। वो समास भी कौन सा होता है? बहुव्रीहि। तो ये वीर पुरुष को ग्राम में अन्य पद किसको कहा जाता है? गांव को। अन्य किसकी दृष्टि से देखते हैं? जिन पदों से आपने विग्रह किया है उनसे अन्य। विग्रह हमारा हुआ वीर और पुरुष से, तो वीर पुरुष का जो शब्द बना वो ना तो वीर को कहता ना पुरुष को, वो किसको कहेगा? आपके गांव को कहेगा। और ये जो का ये कब प्रत्यय हुआ आपका बहुव्रीहि समास में आपका होता है, ये जब आगे कुछ आएगा प्रकरण तो वहां भी आपको बता देंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, अव्ययी भाव संज्ञायाः फलम किम। तो अव्ययी भाव संज्ञा का फल आपको बताना है। तो अव्ययी भाव संज्ञा का फल होता आपका अव्यय संज्ञा करना। आपका पहले ही पाद में प्रकरण आता है अव्यय संज्ञा का, स्वरादि निपातम अव्ययम तद्धितश्चा सर्वविभक्ति इत्यादि करके। उसी प्रकरण में एक सूत्र आता अव्ययी भावश्च। वो क्या कहता है कि अव्ययी भाव समास की अव्यय संज्ञा हो जाती है। ये थोड़ा सा कठिन भी है प्रश्न, अगर देखें तो क्या कठिन है कि अव्यादाप सुपर जो सूत्र है आपका वो सुप का लुक करता है, तो किसी का माइंड जा सकता है कि अव्ययी भाव संज्ञा का फल क्या सुप का लुक, लेकिन नहीं, वो साक्षात फल नहीं है। अव्ययी भाव संज्ञा से पहले अव्यय संज्ञा होगी, फिर अव्यय संज्ञा करने का फल क्या होता है, फिर आपका सुप का लुक, कि अव्यदाप सुप जिनकी भी अव्यय संज्ञा है उनसे उत्तर जो सुप आएगा, सु औजस इत्यादि, उनका लुक हो जाता है। लेकिन यहाँ पे तो अव्ययी भाव का फल पूछा है तो आपको अव्यय संज्ञा रखना चाहिए, ठीक है, ये ऑप्शन आपका हो जाएगा। सुमद्रम इत्यत्र सु अव्ययः कस्मिन् अर्थे वर्तते। सुमद्रम एक उदाहरण दिया आपका, ये अव्यय भाव का उदाहरण है, अव्यय भाव का। तो यहाँ पे ये पूछा कि जो सु अव्यय है आपका तो वो किस अर्थ में है। तो सुमद्रम का यदि लौकिक विग्रह करो, मद्राणाम समृद्धि ही सुमद्रम, मध्य प्रदेश के जो लोग हैं उनकी जो समृद्धि है उस समृद्धि को कहने के लिए यहाँ पर अव्ययी भाव समास हुआ है सुमद्रम। इससे स्पष्ट आपको पता लग गया कि यहाँ पे क्या बनेगा आपका, समृद्धि अर्थ में आपका सुमद्रम बनेगा।
ऐसे दुर्यवनम यवनानाम, हाँ, वृद्धि दुर्यवनम, तो वो सारे उदाहरण आपके इंपॉर्टेंट है। वो अव्ययम विभक्ति समीप समृद्धि वाला जो आपका सूत्र है तो आपको देख लेना चाहिए। जैसे जैसे उदाहरण आएंगे उनको तो मैं आपको बताता ही रहूंगा। जैसे समीप वाला दिया आपका, तो समीप मतलब होता उपकुंभम, उपकुंभम उपकृष्णम, इस प्रकार के उदाहरण बनेंगे आपके। तो कृष्णस्य समीपम उपकृष्णम, ये उदाहरण होंगे। तो यहाँ पे एक ही था आपका समृद्धि वाला, वो आपका ऑप्शन हो जाएगा। अगला देखिएगा, सनपुंसकम इत्यनेन सूत्रेण नपुंसकत्वं भवति। ये भी अच्छा प्रश्न है आपका। सनपुंसकम दूसरे अध्याय के चौथे पाद के प्रकरण में आता है आपका, जहां पर एकवत भाव का पाठ चलता है, द्विगुरेक वचनम द्वंद्वश्च प्राणितूर्य सेनांगा नाम। तो वहां पे दो समास के संदर्भ में बात चलती है, एक तो द्विगु के संदर्भ में चलती है, एक द्वंद्व। और द्वंद्व में भी अगर आप देखेंगे तो वहां पे सर्वत्र द्वंद्व में एकवत भाव किया है, जिसका अभिप्राय है समाहार द्वंद्व। तो द्विगु और समाहार इन दोनों को कहने के बाद में, इन दोनों में एकवत भाव कहने के बाद में फिर आपका आता सनपुंसकम, कि जिनको इस प्रकरण में एकवत भाव प्रकरण में जिस जिसको एकवत भाव कहा है वह सब आपका नपुंसक लिंग में होता है। तो वो किन किन को कहा था? समाहार को कहा था और द्विगु समास को कहा था। तो आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक, अच्छा प्रश्न था, याद रखिएगा। इसी से अगला सूत्र भी आपका आता है, उसको भी ध्यान रख सकते हैं, अव्ययी भावश्च। अव्ययी भाव समास भी नपुंसक लिंग में होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अव्ययी भावश्च सूत्र दो हो गए, एक पहले अध्याय के पहले पाद में है, वो अव्ययी भावश्च अव्यय संज्ञा करता है, सूत्र बिल्कुल सेम का सेम है। और एक अव्ययी भावश्च सूत्र क्या करता है आपको? नपुंसक लिंग करता है। नपुंसक लिंग कि जो अव्ययी भाव समास होता है आपका वो भी नपुंसक लिंग वाला होता है। तो ये थोड़ा प्रासंगिक विषय था, आपको बताया, इसको भी याद रखिएगा, कहीं ना कहीं कार्य में आ सकता है। अगला आपका विशेष संज्ञा विनिर्मुक्तः समासः नाम। तो अभी आपको बताया था कि पांच प्रकार के समास वहां पे बताए जाते हैं, समास है पंचधा, और वहां पे विशेष संज्ञा मतलब किसी विशेष प्रकार के नाम से जो मुक्त है, रहित है, उसको बोलते हैं आपका केवल समास। नित्य समास करके कोई समास का नाम नहीं है, तत्पुरुषादि है ये नाम है, तो नित्य नित्य कोई आए तो ये तो गलत पार्ट है, इसको आप हटा सकते हो। नित्य समास का अभिप्राय होता है जहां पर विग्रह वाक्य नहीं बनता, ल समस्त ही पद बनेगा वो नित्य समास है। जहां विग्रह वाक्य भी बनता है, समस्त पद भी बनता है, वो अनित्य समास है। लेकिन हमारा प्रश्न तो ये था ना कि विशेष संज्ञा से किसी एक नाम से जो मुक्त है उसको बोलते हैं केवल समास। तो ये आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। और यहाँ पे समास शब्द का अर्थ भी आप ध्यान रख सकते हैं, वहां पे आता है समास मतलब समसनम समासः। अगर पूछे आपसे कि समास शब्द का क्या अर्थ किया गया है, ये भाव प्रधान है, तो लुट प्रत्यय करके बनाया गया आपका कि संक्षिप्तीकरण को ही समास कहा जाता है। समसनम मतलब हो गया आपका संक्षिप्त हो जाना, उस संक्षिप्त होने को हम क्या बोलते हैं आपका समास कहते हैं। संक्षेप कह दो, संक्षिप्तीकरण कह दो, यही भाव है।
अगला प्रश्न देखिएगा, नीलोत्पलम इत्यत्र नपुंसकत्वं केन सूत्रेण भवति। आपको बताना है कि नीलोत्पलम जो शब्द है उसमें नपुंसक लिंग किस सूत्र के द्वारा हुआ है। अच्छा प्रश्न है, देखो कैसे हम कर सकते हैं इसको। अगर आपको साक्षात सूत्र नहीं भी पता है, हमारा जो पहला भी पढ़ा उस पढ़े हुए के आधार पे हम देखें, ह्रस्वो नपुंसके प्रातिपदिकस्य, ये तो ह्रस्व करता है, इस सूत्र को तो हटाई दीजिए। अव्ययी भावश्च, सही बात है, नपुंसक लिंग करता है, लेकिन किसमें करता है? अव्ययी भाव समास में। और हमें पता है नीलम च उत्पलम च, ये आपका अव्ययी भाव समास नहीं है, ठीक है, ये आपका द्वंद्व समास आदि है, उसको तत्पुरुष समास आपका ये, तो अव्ययी भाव समास न होने से ये भी नहीं हो सकता। सनपुंसकम में अभी हमने पढ़ा था, सनपुंसक भी आपका नपुंसक लिंग करता है, लेकिन कब करता है आपका वो, ये तो द्विगु समास हो, ठीक है, या आपका समाहार द्वंद्व हो, समाहार द्वंद्व। तो द्विगु समास भी नहीं है और यहाँ पर द्वंद्व समास भी नहीं है। यहाँ पे क्या समास है आपका, यहाँ पर आपका विशेषणम विशेषण बहुलम से कर्मधारय समास हुआ, तत्पुरुष समास हुआ है, तो सनपुंसकम भी नहीं कर सकता। तो इस आधार पे आपका एक ही ऑप्शन बचता है, वो आपका बी, कि पर्वलिंगम द्वंद्व तत्पुरुषयोः, पर्वत लिंगम कि पर जो है, क्योंकि हमें पता है कि समस्त पद में दो पद होते हैं, एक पूर्व पद एक आपका उत्तर पद, तो पर मतलब हो गया उत्तर पद, कि उस पर तथा उत्तर पद के समान लिंग हो जाता है, किस किस में, द्वंद्व समास में और तत्पुरुष समास में। तो नीलोत्पलम में तत्पुरुष समास है, पर शब्द था उत्पल, और उत्पल शब्द नपुंसक लिंग वाला होता है, ये ध्यान रखिएगा। उत्पल शब्द क्या होता है कि नीलम च उत्पलम च, दोनों ही नपुंसक लिंग वाले हैं, सिंपल कर लीजिए। नील तो क्या कोई अलिंग है, जैसा विशेष्य होगा उसी आधार पर उसका लिंग हो जाएगा, लेकिन उत्पल जो शब्द है आपका वो नपुंसक लिंग का है। तो नीलम च उत्पलम च नीलोत्पलम, तो उत्पल जो पर शब्द था उसके समान लिंग होने से नीलोत्पलम ऐसा बन गया। बढ़िया प्रश्न था आपका, परवल लिंगम द्वंद्व तत्पुरुषयो। तो मैंने व्याख्या के आधार पर पूरा बताया आपको, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका, भूतपूर्वः इत्यत्र भूत शब्दस्य पूर्व प्रयोगः कस्मात् भवति। कि भूतपूर्वः यहाँ पर भूत शब्द का जो पूर्व प्रयोग है, हमें पता है कि पूर्व निपात आदि होता है, तो कोई कह सकता है कि मैं पूर्व शब्द का प्रयोग क्यों ना करूं, पूर्व भूत क्यों नहीं कहूं, पूर्व भूतः, भूतपूर्व ही क्यों कहा है आपका, पूर्व शब्द को बाद में क्यों रखा है आपका, भूत को पहले क्यों रखा है। तो द भूत शब्द का जो पहले प्रयोग हुआ है वो किस हेतु से होता, वो हेतु आपको बताना है। तो यहाँ पे एक व्याकरण का सूत्र आता आपका पांचवें अध्याय के तीसरे पाद का, भूतपूर्वे चरट।
भूतपूर्वे चरट। अब ये सूत्र किसका है? महर्षि पाणिनि का है। तो महर्षि पाणिनि जो आचार्य हैं, उनके आचरण से, उनके व्यवहार से, उनके प्रयोग से ही पता लगता है कि भूत शब्द का प्रयोग पहले हमें करना है। कोई अलग से सूत्र नहीं विधान करने वाला कि भूत शब्द का प्रयोग पहले करो, लेकिन आचार्य का जो व्यवहार है उस व्यवहार से हमें पता लगता है कि भूत शब्द का प्रयोग पहले करना है। नहीं ऐसा होता तो वो भूत पूर्व शब्द का प्रयोग ही नहीं करते, पूर्व भूत का करते। लेकिन चूंकि उन्होंने भूत पूर्वे कहा है, इसी से हम भूत शब्द का पहले निपात करेंगे। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका आचार्याणाम आचारात, आचार्यों के व्यवहार से हमें ऐसा पता लगेगा। बाकी ऑप्शन नहीं होंगे, उपसर्जनम पूर्व वाला भी नहीं है, केवल समास वाला आदि सब पार्ट नहीं है, ए ऑप्शन आपका बनेगा। अगला प्रश्न है आपका, मैचिंग करनी है, पूर्व पदार्थ प्रधान, ये भी याद रखिएगा। जो चार समास हैं आपके, अव्ययी भाव समास हो गया, ठीक है, और तत्पुरुष हो गया, द्वंद्व हो गया और बहुव्रीहि हो गया। इन चार समास, और समास में पता हमें एक पूर्व पद होता है आपका, एक उत्तर पद होता है। तो किसी समास में मिलेगा तो उत्तर पद प्रधान है, मतलब जो समस्त पद बनेगा उस समस्त पद में किस पद का अर्थ प्रधान है और किसका गौण है, तो प्रधानता की बात की जाती है। तो अव्ययी भाव समास में पूर्व पद के अर्थ का प्रधानता होती है, तत्पुरुष समास में उत्तर पद के अर्थ की प्रधानता होती है, द्वंद्व में दोनों के अर्थ की प्रधानता होती है, उभय पदार्थ प्रधान है, और बहुव्रीहि में अन्य पद के अर्थ की प्रधानता होती है, अन्य पदार्थ प्रधान है। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। तो पूर्ण पदार्थ प्रधान है क्या हो जाएगा? अव्ययी भाव, एक हो गया आपका। नदी भीष्म भी पढ़ाई था हमने, पंचानाम गंगा नाम समाहारः पंचगंगम। फिर आपका अलौकिक विग्रह, दो प्रकार के विग्रह होते हैं, लौकिक और अलौकिक। लौकिक मतलब जिसका हम लोक में प्रयोग करते हैं वो लौकिक है, जिसका हम लोक में प्रयोग ना करके केवल व्याकरणिक ही प्रयोग कर सकते हैं, व्याकरण में ही हम कर सकते हैं, उसको अलौकिक कहेंगे। जैसे लौकिक विग्रह क्या, प्राप्तम उदकम यम ग्रामम, सब प्राप्त उदको ग्रामः, ये लौकिक हो गया आपका प्राप्तम उदकम यम ग्रामम। लेकिन प्राप्त सु उदक सु, इसको कहेंगे अलौकिक विग्रह। एक आपका अस्वपद विग्रह, ठीक है, अस्वपद विग्रह, और इसका भी अर्थ समझ लीजिए, स्व मतलब होता अपना, जहां पर पदों के अपने पदों से विग्रह किया जाए उसको बोलते हैं स्वपद विग्रह। जैसे प्राप्तोदकः, ये एक समस्त पद है, इसका जब विग्रह करेंगे तो प्राप्त और उदक इन्हीं शब्दों को लेकर विग्रह करेंगे, प्राप्तम उदकम यम ग्रामम प्राप्त सु उदक सु। लेकिन आपका शब्द है अधिहरि, अधिहरि। अब अधिहरि में अधि और हरि इन दोनों को लेकर विग्रह नहीं होगा, केवल किसको होगा? हरि को लेके, कि हरौ इति, ये विग्रह हो गया आपका। तो इसको कहेंगे अस्वपद विग्रह, जहां पर अपने पदों को लेकर विग्रह नहीं किया गया है, एक पद अपना आ गया, एक कोई अन्य पद ले लिया, उसको अस्वपद विग्रह कहते हैं। तो प्रायेण अस्वपद विग्रह, उसको हम क्या बोलते हैं? नित्य समास। ये भी याद रखिएगा कि जहां पर स्वपद में आपका विग्रह ना हो, अस्वपद विग्रह हो, उस अस्वपद विग्रह को हम क्या बोलते हैं? नित्य समास है। या तो विग्रह हो ही ना, अविग्रह, प्रायेण अविग्रह, जिसका विग्रह होता ही नहीं है उसको भी नित्य समास बोलते हैं, या प्रायेण अस्वपद विग्रह, जिनका अपने पदों में विग्रह नहीं होता उसको भी। तो ये पूछ सकते हैं नित्य समास की परिभाषा क्या है, तो प्रायेण अविग्रह और प्रायेण अस्वपद विग्रहो वा, उसको नित्य समास कहेंगे। तो इस हिसाब से मैच हो जाएगा आपका। तो ए का बनेगा दो, दो हो गए, बी का बनेगा आपका एक, तो बी का बनेगा एक, तो सी ऑप्शन आपका हो जाएगा। ठीक, अगला है पाणिपादम अस्मिन् पदे समास विग्रह भवति। पाणिपादम, एक तो हमें पता है कि पाणिपादम में क्या समास है, द्वंद्व समास है। द्वंद्व, पाणी बोलते हैं हाथों को, पाद बोलते हैं पैर को। अब जो भी हम विग्रह करते हैं वो अर्थपूर्ण विग्रह होता है। अर्थपूर्ण का अभिप्राय है कहने का कि हाथ दो होते हैं तो आपको द्विवचन में ही विग्रह करना चाहिए। पाद भी आपके दो होते हैं तो वो भी आपको, तो पाणी, पाणी द्विवचन में क्या बनेगा आपका? पाणी। तो पाणी च पादौ च, ऐसा आपका विग्रह बनेगा। ऐसा नहीं है कि जैसा आपको समस्त पद में दिख रहा है पाणी च पादम च, ऐसा नहीं, ये गलत हो जाएगा आपका, क्योंकि हाथ दो हैं तो द्विवचन में ही रखो पाणी च, पैर भी दो हैं तो पादौ च, इस आधार पे आपका बनेगा पाणी पादम। अब मान लो पाणी शब्द आया आपका, उससे आपका औ आया, पाद आया, उसका औ आया, समास होके आपकी समास होके समास होने से फिर इनकी प्रातिपदिक संज्ञा हुई कृतद्धित समासाश्च से, फिर सुपो धातु प्रातिपदिक यो से इनका लुक हो गया, इसलिए आपको पाणी पादम दिख रहा, औ नहीं दिख रहा। लेकिन विग्रह के अंदर तो दिखाना पड़ेगा ना आपको कि क्या थे वे, कि दो हाथ और दो पैर, इन दोनों को मिला के बोलेंगे पाणी पादम। अच्छा प्रश्न था, आगे के लिए भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका कुक्कुट मयूर्यौ इत्यस्य पदस्य लौकिक विग्रह, इसका लौकिक विग्रह आपको बताना है। तो दो विग्रह हमने देखे थे, एक लौकिक एक अलौकिक, तो यहाँ पे आपको बताना है लौकिक विग्रह। ये सिंपल ही प्रश्न है। कैसे सिंपल है आपका? कुक्कुट शब्द जो होता है ना, इसमें लिंग का ध्यान रखना है, वो होता है आपका पुल्लिंग, तो कुक्कुटश्च।
और मयूरी शब्द था, जैसे नदी नद्यौ नद्य होता है तो मयूरी मयूर्यौ मयूर्यः, तो मयूरी शब्द था तो मयूरी च, तो कुक्कुटश्च मयूरी च। और तो वो सरल भी क्यों हो गया? अगर आपको मयूरी शब्द का फोकस होता तो किसी में भी मयूरी शब्द लिखा ही नहीं है, तुरंत आपको पता लग जाता फर्स्ट ऑप्शन ही बनेगा। अगर ये कर देते कुक्कुटश्च मयूरी च कुक्कुटंच मयूरी च, अब ये कठिन हो जाता क्योंकि मयूरी दो में मिल गया, कुक्कुट का लिंग पहचाना कठिन हो जाता कि ये पुल्लिंग है या नपुंसक लिंग है, लेकिन उन्होंने सरल किया, मयूरी शब्द के देखने से आपको पता लग गया कि फर्स्ट ऑप्शन आपका बन जाएगा। बारह का देखिएगा, भूत बलि इत्यत्र समासः केन सूत्रेण विधीयते। बहुत सिंपल सा पार्ट है, सूत्र में ही दिख रहा है चतुर्थी तदर्थार्थ बल हित सुख रक्षित ही। तो चतुर्थ्यंत जो सुबंत है वो इन तदर्थ अर्थ बलि हित सुख रक्षित इन सब के साथ में क्या होता आपका समास को प्राप्त हो जाता है। तो भूताय बलि ही भूत बलि ही, तो चतुर्थी तत्पुरुष समास हो गया यहाँ पे। असाधारण प्रश्न आपका। बाकी और को भी तदर्थ, तदर्थ मतलब तस्मै इदम तदर्थम, जैसे यूपाय दारू यूप दारू, हाँ, दारू बोलते हैं लकड़ी को, यूप बोलते हैं स्तंभ को। तो यहाँ पे प्रकृति विकृति भाव के रूप में तदर्थ लिया जाता है कि उस स्तंभ के लिए यूप के लिए जो लकड़ी है उसमें यूप दारू बन जाएगा। अर्थ में आपका अर्थ ही शब्द लिया जाएगा, बलि में बलि आ जाएगा, हित में हित आ जाएगा, सुख में सुख आ जाएगा, रक्षित में रक्षित आ जाएगा। बाकी सब सब आपके शब्द के शब्द ही आएंगे। तदर्थ में बस आपको याद रखना था तस्मै इदम। प्रसिद्ध उदाहरण आपके यूपदारु इत्यादि, और भी उदाहरण होंगे तो आप देख सकते हैं। कर्तृकरणे कृता बहुलम, ये तृतीया तत्पुरुष समास करता है, पंचमी भयेन पंचमी करता है, सप्तमी शौंडे आपका सप्तमी करता है, इनका भी याद रखिएगा। समास शास्त्रे प्रथमा निर्दिष्टम किम भवति, तो आपका सूत्र बोला था प्रथमा निर्दिष्टम समास उपसर्जनम, ये पहले भी आया था आपका जब हम संज्ञा प्रकरण का पाठ पढ़ रहे थे, प्रथमा निर्दिष्टम समास उपसर्जनम। दोबारा अर्थ देख लीजिए कि समास विधायक सूत्र में समास है, ये है आपका एचो यवाय आदि लोप शाकल्य से लग के लोप हो गया उसका, तो समास विधायक सूत्र में जो प्रथमा विभक्ति से निर्दिष्ट पद है उसकी क्या संज्ञा होती है, उपसर्जन संज्ञा। तो ये पूछा था समास विधायक शास्त्रे यत् प्रथमया विभक्त्या निर्दिष्टम पदम तम किम भवति, तद उपसर्जनम संज्ञम भवति, वो उपसर्जन संज्ञक होता है। ये आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला द्वियमुनम इत्यत्र कः समासः, अभी ऊपर बताया था आपका नदीभिश्च सूत्र के प्रसंग में आपका अव्ययीभाव समास होता है, और किस सूत्र से होता है, नदीभिश्च। पंचगंगम द्वियमुनम सप्त गोदावरम, ऐसे आपके सारे समास ये इस तरह। तो द्वयोः यमुनयोः समाहारः द्वियमुनम, इस प्रकार से आपका विग्रह होगा, द्वि ओस यमुना ओस।
निर्मक्षिकम अस्य पदस्य लौकिक विग्रह भवति। विग्रह भी आपको ध्यान रखने चाहिए, यदि आपकी संस्कृत ठीक है तो विग्रह में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो निर्मक्षिकम यहाँ पे अव्ययी भाव समास होता, अव्ययम विभक्ति समीप समृद्धि वृद्ध्यर्था भावत्य जो सूत्र है आपका उससे होगा। तो मक्षिकाणाम अभाव, अभाव अर्थ में हुआ है तो विग्रह क्या हो गया, मक्षिकाणाम अभाव। लेकिन यहाँ पे अभाव का प्रयोग नहीं करेंगे, उस अभाव अर्थ को कहने के लिए निर का प्रयोग किया जाएगा। तो मक्षिकाणाम, इससे क्या पता लगता है कि मक्षिकाणाम में षष्ठी बहुवचन है, और षष्ठी बहुवचन वाला इन्होंने एक ही ऑप्शन दिया है डी, कि मक्षिका फिर आम फिर निर। निर एक अव्यय है आपका, इससे ऊपर बाद में विभक्ति आएगी भी तो लुक हो जाती है, इसलिए विभक्ति लिखते ही नहीं है। तो क्या लिखेंगे, मक्षिका आम और निर। तो मक्षिका नाम अभाव। तो जब आपकी संस्कृत का पार्ट आपको पता ही है, मक्षिणा मक्षिका नाम षष्ठी बहुवचन है, और षष्ठी बहुवचन का प्रत्यय क्या होता है, ये हो गया अम गस ओस आम, तो आम आपका हो जाएगा, डी ऑप्शन बन जाएगा। अगला है अधिगोपम इत्यत्र कः समासः। जैसे ऊपर एक उदाहरण आया था ना आपका अधिहरि, बिल्कुल उसी के समान ही आपका अधिगोपम भी बनता है। तो अधि हरि में हमने हरऊ इति कहा था, ऐसे ही गोपी इति ऐसा करके अधिगोपम आपका आगे जैसी प्रक्रिया चलेगी वैसे हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या समास हो गया आपका, अव्ययी भाव समास। ठीक है, स्पष्ट हो गया। तो अधि हरि से ही आप मैच करके अधिगोपम को भी बता सकते थे, यहाँ पे अव्ययी भाव समास हो जाएगा, स्पष्ट है। अगला देखिए, लघु कौमुदी कारमते समासः कतिधा वर्तते, बताया था पहले पांच प्रकार का होता है, केवल समास, अव्ययी भाव, द्वंद्व, बहुव्रीहि और तत्पुरुष। अगला है अक्षशौंडः अस्य अलौकिक विग्रह वाक्यम किम भवति। तो सप्तमी शौंडैः इस सूत्र से यहाँ पे सप्तमी तत्पुरुष समास होता है आपका। तो अक्षेषु शौंडः, तो अक्ष बोलते पासों को, अब पासा एक तो होता नहीं है, इसी कारण से थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है कि अक्ष से हम सु कर दें, लेकिन सु नहीं हो सकता, क्योंकि सु कब होगा, जब एक अक्ष को कहा जा रहा हो। लेकिन यहाँ पर अभिप्राय क्या है कि जो अक्षेषु बहुत सारे पासों के अंदर जो चतुर है, शौंड है, उसको अक्ष शौंड कहा जाता है। तो बहुवचन होने के कारण से आपका क्या बनेगा, अक्षसुप। और देखो ये भी सिंपल क्या रख दिया उन्होंने, सिंपल सु लिखा है यहाँ पे, देखो कितना पार्ट है यहाँ पे, और यहाँ पे घी लिखा भी तो सप्तमी का एक वचन, और तो फिर आपका शौंड में भी घी कर दिया, इसलिए गड़बड़ हो गया। शौंडा में तो हमें पता है कि सु ही होगा, ये तो स्पष्ट ही आपका सु हो गया। बस कंफ्यूजन ज्यादा कब बनता, अक्ष घी शौंड सु कर देते तब कंफ्यूजन ज्यादा हो जाता, लेकिन उन्होंने कंफ्यूजन कम करने के लिए कुछ कुछ ठीक किया तो कुछ कुछ ज्यादा गलत कर दिया। तो आपका ऑप्शन बनेगा बी, अक्ष सुप और शौंड सु। तो अक्षेषु उसको सप्तमी बहुवचन कहने के लिए सुप्रत्यय आ गया आपका घी और सुप, और शौंड से आपका सु आ गया, तो अक्ष सुप शौंड सु, बी ऑप्शन आपका बन जाएगा सप्तमी तत्पुरुष समास।
अल्पाचतरम इत्यस्य सूत्रस्य उदाहरणम। अल्पाचतरम इस सूत्र का उदाहरण क्या है? तो ये पूर्व निपात प्रकरण के सूत्र हैं। कई सारे सूत्र आते हैं आपके पूर्व निपात के, उनको भी आप देख लीजिएगा। तो उपसर्जनम पूर्वम से पूर्व निपात का प्रकरण प्रारंभ होता है आपका, फिर उसमें राजदंतादिषु परम द्वंद्व घी अजाद्य दंतम अल्पाचतरम, इस तरह से कई सूत्र हैं आपके जो पूर्व निपात का विषय विभाजित करते हैं। तो वहां पर आपका द्वंद्व समास के प्रसंग में अल्पाचतरम का पार्ट आता है। सूत्र से आप कर सकते हैं अल्पाचतरम, अल्प अच वाला, कि दो आपके शब्द होंगे, उन दो शब्दों में जो सबसे कम अच वाला शब्द होगा उसका पूर्ण निपात होगा। तो यहाँ पे उदाहरण देखो, ईश कृष्ण माता पितरौ हरिहरौ, तो ईश कृष्ण उदाहरण तो आपका अजाद्य दंतम का है, ये ध्यान रखिएगा, यह है अजाद्य दंतम का, कि जो अजादि और अदंत हो, ईश शब्द अजादि भी है और श के अंत में अ है तो अदंत भी है, तो अजादि अदंत होने से ईश का पूर्ण निपात हो गया। लेकिन आप देखेंगे यहाँ पर शिव केशव, शिव के अंदर दो अच है, केशव में तीन अच है, तो अल्पाचतर कौन सा हो गया? शिव शब्द हो गया। तो इस शिव शब्द का पूर्ण निपात होकर क्या बन गया? शिव केशव, शिवश्च केशवश्च, और समस्त पद में क्या बनेगा? शिव केशव। ऐसे ईशश्च कृष्णश्च ईश कृष्ण, माता पितरौ हरिहरौ, ये आपके अलग अलग पार्ट हैं, उनमें भी आप उसको समझ सकते हैं। ये आपको ध्यान रखना था आपका अल्पाचतरम अजाद्य दंतम का, ये आपको बताया। और माता पितरौ आदि में पिता मात्रा आपका सूत्र है वहां पे, तो मात्रा के साथ उक्त होने पर पिता शिष्ट हो जाता है विकल्प करके, तो पितरौ रूप भी बन जाता आपका और माता पितरौ भी रूप आपका बन जाता है, तो ये दोनों आपके उसमें हो जाएंगे। और हरिहरौ जो उदाहरण आपका ये द्वंद्व घी का है, द्वंद्व घी में क्या है, द्वंद्व समास में जिसकी घी संज्ञा है उसका पूर्ण निपात होगा। और हमें पता कि हरि है, ये हर स्वीकार अंत होने के कारण से इसकी घी संज्ञा है, तो हरिश्च हरश्च जब ऐसा हम करेंगे तो हरि का पूर्ण निपात हो जाएगा। तो चार सूत्रों के चार अलग अलग उदाहरण दिए थे, चारों को मैंने आपको बता दिया है, इससे आपको सरलता रहेगी। तो इस संदर्भ में हमारा ऑप्शन बनेगा ए। अगला प्रश्न देखिएगा, सुमद्रम इत्यत्र सुअव्ययस्य अर्थ, ये पहले भी आया था आपका, तो मद्राणाम समृद्धि ही सुमद्रम, तो समृद्धि अर्थ हो जाएगा आपका सी ऑप्शन। आगे तत्पुरुष समासे कस्य पदार्थस्य प्रधानता भवति, ये भी एक रिपीट पार्ट है। तत्पुरुष समास में उत्तर पदार्थ प्रधान होता, पूर्व पदार्थ अव्ययीभाव होगा, अन्य पदार्थ बहुव्रीहि समास होगा, उभय पदार्थ आपका द्वंद्व समास होगा। राजदंता अस्य लौकिकम विग्रह वाक्यम भवति, ये जो आपका उदाहरण दिया है राजदंतादिषु परम, इस सूत्र से दिया गया है। तो राजदंतादि गण में आप देखेंगे कि दो प्रकार के शब्द हैं, कुछ तत्पुरुष समास वाले हैं, कुछ द्वंद्व समास वाले हैं। तो ये जो आपका राजदंताह दिया है तत्पुरुष समास वाला है, इसमें क्या इन्होंने फेरबदल कर दिया, एक तो राजदंतः शब्द होता है, एक राजदंताह होता है। राजदंतः होता तो आपका क्या होता, दंता नाम राजा, राजदंतः ऐसा बन जाता। लेकिन चूंकि ये आपका क्या है, बहुवचन है, तो दंता नाम राजानः राजा राजानौ राजानः बहुवचन में, तो ये आपका बी ऑप्शन बनेगा। दंतानाम राजानः, कि जो दांतों का राजा है, हाँ दांतों का राजा मतलब ऊपर वाली दांतों की जो पंक्ति होती है उसमें जो बाहर की तरफ का जो दांत होता है सामने की ओर का, उसको राजदंताह आप कह सकते हैं। दो दांत आपके हैं उनको आप लेके कह सकते हो, तो ये आपका राजदंताह रूप बन जाएगा। तो ये आपका राजदंता में बी ऑप्शन हो गया। अगला प्रश्न देखिए, कर्मधारय संज्ञा भवति। ये पहले भी मैंने संकेत कहा था, वहां पे कर्मधारय संज्ञा का विधायक सूत्र पूछा था तो विशेषण विशेषण बहुलम था पहले प्रश्न में जो देखा था। उसी प्रसंग में मैंने आपको बताया था कि कर्मधारय संज्ञा किसकी होती है, तत्पुरुषः समानाधिकरणः कर्मधारयः। तो बी ऑप्शन समानाधिकरणस्य तत्पुरुषस्य, समानाधिकरण जो तत्पुरुष है उसी को ही हम कर्मधारय संज्ञक कहते हैं। सिंपल सा पार्ट है। प्रायेण पूर्व पदार्थ प्रधानः कह समास, ये भी आ चुका आपका अव्ययीभाव समास होता है आपका। पंचगंगम ये भी आपका आ चुका है, समास विधायकम सूत्रम किम नदीभीश्च। पहले पूछते थे कि कौन सा समास है, अव्ययीभाव समास है। अब सूत्र पूछ लिया उन्होंने कि सूत्र क्या है, तो कुछ व्यक्ति संख्या को देख के इधर देख के संख्या पूर्व दिगु कर सकते थे, लेकिन आपको ध्यान रखना है जब भी नदीवाची शब्दों का साथ में रहेगा आपका तो नदीभीश्च सूत्र आपको रखना है, नदीभीश्च से अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला कि अव्ययी भाव समासे साग्नि इत्युदाहरणे अग्नि उच्यते। तो यहाँ पर साग्नि उदाहरण आता अव्ययीभाव समास में, अव्ययम विभक्ति समीप इत्यादि करके। तो यहाँ पर जो अग्नि शब्द है उसके द्वारा क्या कहा गया है, तो यदि आपको सूत्र ध्यान होगा उस सूत्र के अंदर क्या आता आपका साकल्यान्त वचनेषु, तो अंत वर्ण है, उस अंत अर्थ में यहाँ पर साग्नि है, तो अग्नि ग्रंथ पर्यंतम अधीते इति साग्नि। तो यहाँ पर अग्नि किसी अग्नि तत्व को नहीं कह रहे हैं, अग्नि यहाँ पे किसी ग्रंथ को कहा जा रहा है। ऐसे नहीं कि अग्नि जो एक जलाने वाला तत्व है उस पर्यंत पड़ता है, ऐसा अर्थ नहीं है। तो यदि आपको इस उदाहरण का अर्थ पता होता कि साग्नि का क्या है तो आप इसका आंसर दे सकते थे अग्नि किसको कहेगा, ग्रंथ को। कि साग्नि मतलब है अग्नि ग्रंथ पर्यंतम अधीते, कि अग्नि ग्रंथ पर्यंत तक वो अध्ययन करता, तो पर्यंत अर्थ में यहाँ पे अव्ययीभाव समास हुआ साग्नि, तो डी ऑप्शन आपका हो जाएगा। अगला सुपात इत्यत्र कह समासः। सुपात शब्द का यदि अर्थ देखे तो पात यहाँ पे पाद शब्द के उसमें है आपका प्रयोग, तो शोभनौ पादौ अस्य कि अच्छे पैर हैं जिसके, उसको कहेंगे सुपात। तो इसे विग्रह से पता लग गया है कि कौन सा समास होगा आपका, बहुव्रीहि समास। तो बहुव्रीहि समास में एक समासांत का प्रकरण चलता है जहाँ पे समासांत प्रत्यय या समासांत लोप का विधान किया जाता है। तो एक सूत्र आता है संख्यासु पूर्वस्य, पांचवें अध्याय के चौथे पाद का समासांत के प्रकरण का। तो वह क्या करता है, संख्या और सुपूर्वक पाद शब्द का लोप हो जाता है समासांत, तो पाद के आकार का लोप होकर सुपूर्वक सुपात आपका बना। तो शोभनौ पादौ अस्य, कि शोभन अच्छे पैर है जिसके, इसलिए बहुव्रीहि समास आपका हो जाएगा।
तो अभी आपका समास का विषय अवशिष्ट है, तो इस क्लास में हम यहाँ तक ही करेंगे, बाकी का जो विषय है उसको आगे करेंगे। तो आपने देखा कि कई सारे प्रश्न आपके रिपीट हो रहे हैं समास से। यदि आप ध्यानपूर्वक देखते हैं तो आगे के प्रश्नों को भी आप सही से।